आज हम आपको एक ऐसी हैरत तंगेज चीज के बारे में बताने लगें जो पूरी दुनिया के अंदर उसे ने तहल का मचा दिया है कि जो स्टीराइड, सप्लीमेंट इन सबसे उपर है कुछ फाइदे हम यहावे जिम में मजूद हैं तो जिम के फाइदे आपको बताएंगे कि यह किस तरह अफेक्ट करता है ताजा तरीन अप्लोट्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिये गए घंटी के निशान को दबाना ना भूराइब को मैं हूँ इसमान बुलट और आप देख रहे हैं पीसफुल पाकिस्तान आज हम आपको एक ऐसी हैरत तंगेश चीज के बारे में बताने लगे हैं जो पूरी दुनिया के अंदर उसे ने तहल का मचा दिया है और ये इतनी लेट क्यूं पता चला इसकी एक वज़ा है पुराने दोर में हकीम होते थे वो कभी अपनी उलाद तक को नहीं सिखाते थे किस तरह इलाज करना है जड़ी बूटियों से इलाज जब से दुनिया शुरू हुई है तब से किया जा रहा है और मौत के अलावा हर चीज का इलाज जड़ी बूटियों से किया जाता है और किया जाता रहेगा आपने यह भी देखा होगा कि ममी जो हनूत करते हैं उसको भी जड़ी पूटियां लगाके हनूत किया जाता है और वो कई हजारों सालों से पड़ी हुई है और उनको कुछ भी नहीं होता फरोन की ममी पड़ी हुई है उसको भी इसी तरह जड़ी पूटियां लगाके तो जड़ी पूटियों का इलाज जो है वो पुरी दुनिया में चल रहा है आप लोगों ने बहुत सारे स्टीराइड यूज किया होंगे सप्लिमेंट यूज किया होंगे एक तो ओरिजिनल चीज मिलती नहीं है आप खुद हिसाब लगाएं कि आप साथ जार पे का एक डबा ले रहे हैं जिसका वज़न है फाइव एल बी एस और वो अमेरिका से आ रहा है तो उसका कस्टम साथ जार से जादा है भाई यह आपको पागल बनाया जा रहा है आपको चोक बेचा जा रहा है आज हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताएंगे कि जो स्टीराइड सप्लीमेंट इन सबसे उपर है और वो कितनी बिमारियों का इलाज है किस को चाहिए किस एज के बंदे को चाहिए वो भी हम आपको बताएंगे और ये चीज एक छोटे से कैपसूल में है और ये इतनी एफेक्टिव है कि आपको हर बिमारी का इलाज इसके अंदर मिलता है आपका मुटापा है आपको गेन करना है आपको कुछ भी करना है अपनी बाड़ी के साथ आपने अपनी बाड़ी को बेतर बनाना है आपने अपना स्टेमना गेन करना है तो ये एक कैपसूल हर चीज करता है मैं मेरा बाजू जो था करोना की मेरा से 18 इंच, 16, 16 इंच था और करोना के बाद मेरा बाजू जो था वो 17 इंच पे आ गया और मैं जो हूँ मैं खुराक के साथ जो है अपना गेन करता हूँ मैं कीमा खाता हूँ मैं और चीज़े खाता हूँ और उनको हजम करना थोड़ा मुश्किल होता है उन चीज़ों को बचाना जिसको बोलते है बचाना बहुत थोड़ा मुश्किल होता है शुमाइल ने मुझे दो डिबियां as a gift दी कि भाई ये आप इस्तमाल गए शुमाइल मैंने तो इसको महसूस किया कि मेरा stamina भी बड़ा है और मैं करोना के बाद मेरा वज़ून बहुत कम हो गया था डोला चोटा हो गया था और अपने बड़ों को भी दे रहा हूं अपनी मौमा को भी दे रहा हूं तो ये बड़ा अफेक्ट कुछ फाइदे हम यावे जिम में मजूद है तो जिम के फाइदे आपको बताएंगे कि ये किस तरह अफेक्ट करता है पहली चीज ये है कि आप पूछते होंगे कि शुमाइल कौन है ठीक है मैं पहला थोड़ा अपना तारुफ करा लो मैं एक फूड़ साइंटेस्ट हूं मैं नेशनल लेवल आमरेस्टर हूं और पावर लिफ्टिंग करता हूं ठीक हो गया तो अब मॉरिंगा के बारे में आपको थोड़ा बताता हूं कि बॉड़ी बिल्डिंग के लिए ऐसे कि इसमान भी नेका है बड़ी जबदस चीज है ये देखें बॉड़ी बिल्डिंग एक लाइफस्टाइल है ठीक हो गया इसमें आपने अच्छी खुराक लेनी है बिमा तो वेट लॉस के मसला हो रहा है म реально कि लूस करना चाहते है जो लोग मोटे लोग है उनका वेट लॉस करता हुँ उसके बाद ये अपना ंंसर कालाज है एंट ट्यूमर है उसके बाद जिन大家 barbarism की के मसला यह उसके लिए है ठीक है तो purchase Ran my nine जाती रहती इसके हवाले से कैसा रहा है कि मतलब के, पेली बात को मैं एक टाइम पे बहुत मोटा था, पिक्चर आप स्क्रीम पर प्रबबली देख रहे होंगे, मैंने मुरिंगा यूस किया और मतलब के वेड लॉस हुआ से मेरा, फिर करोना दिरम्यान में आ गया, मज़े की बात मुझे को क्रोना लग बीगिया थनमيान में, लेकिन अलहुच लेजिए मोरिंगा को में रगुलर यूस करा था ता साल से, तो उसने मेरा इम्योन सिस्टेम document कर दिया था, क्यर मुझे कुछ भी नहीं कगा। मतलब के करोफ करोस मैं मैं में रिकावर हो और मैं आपके वर्दिश भी एका फादा मनें मुसल बनाना होता है ठीक है देखें मुसल आपका तब बनेगा ज़िए आपकी सेत बरकरा रहा है ठीक है पली चीज जी दूसी चीज़ ये कोई ऐसा पौदा सिभाय सोय बीन के कोई ऐसा थावर सौय बीन इसमें अमाईनो शेट तरह नहीं होते इसके से बड में जबा लेते हैं एक शुटी नभी काम कर सकती है बिलकल कर सकती है ठीक है अमयनी आसेट तो आप के दिसंती हो जिसम की और नो एक भार्प्रब लेक है और दूसरी बात है एक सुप्लीमेंट का यह जो सब्टार नुकसान हो सकता है और कर और यह 100% नैचरल है फॉद्दा है उसका पॉडर बनाया है और कैपसुल के अंदर डाल दिया है तो साइड फैक कोई नहीं है इसका अचा इसको क्या प्रोसेस किया जाता है क्या प्रोसेस आप इसका कर रहे हैं कि यह इस शेप के अंदर आथा देखें मुरींगा या सुहांगना या डृम शट्रीक ट्री जिसे का जाता है अंग्रेजी में एक आघर ठीक है दर्थ बनता है इसका इसके उसकी मूलिया लगती है वि सके जर्ग क आप स्थाएं हैं पर्टों का इसकी लकडी जोती है मार्केट में जाएंगे तब को सिरो पते देंगे ठीक है मैंने इसमें लकडी बैड किये क्यूंके उसकी लकडी के बोत फवाइद है ठीक है रिसर्च जो प्रूवन है तो थोड़ी सी लकडी इसके थोड़ी से पतों को पहले द्रग से उतारा जाता है उसके प्रोसेस करने के लिए ड्राए कजे जाता है उसके सफाई की जाती है तक एक मटी नहों ऊसपे झाला नहों तो आप फिर इसको क्यापसुल की फॉर्म देते हैं अब दूसरा सवाल यह एंपे यह आता है कि कैपस।ल आपने इसके की जाता है क्यों कि मैंने तो छट्कें पर संव। एक्पमेंट होग भी है, न की मै्टी गटा नहीं, ना यह लोगी पड़ा आपनागे तो झापनागे शोड़ा हैं जो के हम सुड़ा है लिए लेको प्रदी इस के लिए बचा लगा लेते के अ तो उसको मिट्टी घटे और इन चीजों से बचा लेते हैं और आपको बदा है गरों के अंदर छुप कली हैं, कीडे मुकूडे होते हैं तो वो पत्तों के पर चड़ जाते हैं, तो अच्छी बात है कि आप थो के उसको मशीन के अंदर ट्राइ कर लेते हैं अच्छा मुझे भाई सबसे जूरी एक चीज़ पूछनी है कि लोग जिंसिंग की टैबलेट्स काते हैं मरदाना ताकत के लिए जिंसिंग की टैबलेट्स यूज़ करते हैं तो ये कितना अफेक्टिव है रिसर्च के मताबिक ठीख है आपका जि लीड ओ एफेक्ट होता है यह अगर आपको वीकनेस आरी है यह तु टािम जादा एफथिव्य थीक है प्राफली गैंसिंग से टू टाम जादा एफ़ेक् impressiva बी तो पल्कुल छथ आदा और यहां अच्छी चीजर्व लेकिन गिंसिंग साको वह फायदी इम लें या अश्यू मुरहें के साथ आपको जिम के अंदर बहुत ज़रुबद होती है कि आपकी ब्लड सर्कॉलेशं तो आइटिक हो जैगी दूसी चीज मुझे बताएं कि अगर कोई बिल्ड करना चाहरा है जैसे मैंने बिल्ड की है मैं खुराके लेता हूँ वो ली जो मेरी सिहत पे मुझे गेन करें और मैं गेनर्स ले रहा हूं मुख्तलिफ किसम के और पहले मैं लेता था तो मैं बहुत ज़ादा प्राब्लम होती थी मुझे और वो किस तरह की प्राब्लम होती है कि कमरे के ओपर दाने निकलाते थे वो सप्लिमेंट्स लेने से और तो वो इसने काफी रिकवर की है कि अब मेरे कमरे पर कोई दाना नहीं है, कोई दाने नहीं निकलते, इसकी वज़ा मुझे नहीं समझ आई किया वज़ा अच्छा इसकी बड़ी मज़दार बात यह है कि मुरिंगा आपके दाने पता किस वज़ा से रुके हैं मुरिंगा में वो केमिकल भी है, जो आपकी स्किन और बाल ठीक करता है, केरिटन प्रोडक्शन जिसे कहते हैं तो आपके दाने प्रॉब भी चासे हैं, केरिटन तो बहुत महंग है भाई हाँ जी, लेकिन इसमें देखें मजूद है, इसको बूश करता है, मतलब कि करते हैं केरटन जो है यह नाखून बाल और यह चीज़े है, और केरटन बहुत जब जादा, अगर आप देखे हो, तो वो गेंड़े का सिंग नहीं है, वो केरटन नहीं है बिल्कुल, तो ये कैरेट रम प्रड़क्शन लपके जिसम में इसको तेज गरता है। इसके ज़्से आपकी स्किन बेतर हो जोगती है, बाल बेतर हो जिल्दी के बॉड़े नहीं होते हैं। बिल्कूल और की मुझे दिने हैे लोकले nut आपके इन्सान के च dol़ को एंसान कर देता है और औछ आपका हмदधा को मतलब較ści हमद्ऴ कार मेरे की है बिल्कुल ऐसा ही है तो यही है मरंगा जिसके इतने ज्यादा फैदे हैं तो औरे भाई आप मुझे अब एक और चीज बूशनी है जो सबसे ज़ूरी है कि ये कहां से मिलेगी और इसकी कीमत किया है ये वीसील जेम से भी मिलेगी आपको आप मेरे से भी इसको ले सकते हैं अच्छा मज़िगी बात ही है कि जब मैने सको शुरू किया तो नहीं मेरा मकसद था कि पाकिस्तानी इवाम को अच्छी चीज मिले क्योंकि पाकिसान इवाम को इसके बारे में इतना पता नहीं है लेकिन यूएसे वगारा या अपना यूके हो गया इसको लोग इसके पीछे पागल है ठीक है इसको सूपर फूड़े के फारदी बहुत है तो हम मज़़े की बात यह के मार्केट में एक थोड़ा महंगा है इसके एक सर बोतल में 30 कैपसुल होगा ठीक है इसमें मैंने 45 कैपसुल की है और यह सिर्फ 500 रुड़े का मेरे से निए और यह पांच रुड़े का मिलेगा और मुझे एक शी बताएं कि इसकी पैकिंग के बारे में आप कह रहे हैं कोई और पैकिंग आप इसकी करने लगे ह चेंज तो वो पैकिंग अब चेंज हो जाएगी पैकिंग इसकी यह निया प्रोड़क्टी में लाउंच किया पैकिंग इसकी चेंज हो चोगी जब आपने हाथ में पढ़ा हुए निया वाला है अचा यह नहीं वाली है इसमें मतलब कि मैंने कैपसुल भी 45 का दिया 30 के हाँ सबसे बड़ी बात कि यह हलाल है कि यह द्रग से उतारा गयाip और नेचरल है और इसका कोई साइड ऐफेक्ट नहीं है इसके फायदे ही फायदे है और आप इसको एक डबबी ले के इसको चेक कर सकते हैं और आपको कितना ऐफेक्ट करेगा यह कितना जादा आपको यह चिम के अंदर फाइदा देगा ये आप खुद इसको इस्तमाल करके पता लगा सकते हैं वैसे दो आपको नहीं पता चलेगा और इसको लेने के लिए आपके स्क्रीन के ओपर नंबर भी आ रहा होगा और इनका अड्रेस भी आ रहा होगा तो इसी के साथ हमें अजाज़त दीजे और देखते रहे ये बीस्फल पाकिस्तान